हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना। आप देख रहे हैं REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के सेशन में आपके लिए लाई हूँ कक्षा छह हिंदी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग एक का पार्ट नंबर दो, जिसका शीर्षक है बचपन। स्टूडेंट, ये एक संस्मरण है और इसको लिखा है श्रीमती कृष्णा सोबती जी ने। तो सबसे पहले इस पाठ को पढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि संस्मरण होता क्या है। तो संस्मरण होता है बच्चों, स्मृति के आधार पर लिखा गया आलेख ही संस्मरण कहलाता है। स्मृति मतलब होता है यादों में, मतलब आपकी यादों में कोई ऐसी घटना हो जिसको आप शब्दों में उकेरिए या शब्दों के द्वारा लिखिए तो वही संस्मरण कहलाता है। तो यहाँ पे जो कृष्णा सोबती लेखिका जी हैं, उन्होंने अपने बचपन के बारे में यहाँ पे लिखा है। तो आइए हम इसी को इस पाठ में पढ़ेंगे और समझेंगे। तो आप सभी अंत तक बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। इस वीडियो के अंत तक आपको इस पाठ से संबंधित संपूर्ण व्याख्या और कुछ कठिन शब्दों के अर्थ देखने को मिलेंगे। तो आइए अब हम इस पाठ को पढ़ते और समझते हैं। मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर ले जाऊंगी। मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, तुम्हारी नानी भी, बड़ी बुआ भी, बड़ी मौसी भी। परिवार में मुझे सभी लोग जीजी कहकर ही पुकारते हैं। अर्थात इस पाठ को शुरू करने करके ही इसमें लेखिका ने बताया है कि बच्चों, छात्रों, मैं आप सभी को अपने बचपन में ले जाऊंगी। और सबसे पहले बचपन में ले जाने से पहले वो बता रही हैं कि मैं तुमसे बहुत बड़ी हूँ, इतनी बड़ी हूँ कि शायद आप बच्चों की दादी की उम्र की हूँ या आप बच्चों की नानी की उम्र की भी हूँ, या फिर आपके घर में कोई बड़ी बुआ है तो उनकी उम्र की भी मैं हो सकती हूँ, या फिर आपकी कोई बड़ी मौसी यानी आपकी मम्मी की बहन है, खाला है, तो उनकी उम्र की भी मैं हो सकती हूँ। मैं इतनी बड़ी हूँ आपसे। और आगे लेखिका कह रही है कि मेरे परिवार में सभी लोग मुझे जीजी कहकर पुकारते हैं। अब आगे है, हाँ मैं इन दिनों कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगी हूँ, शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी। मेरे पहनने ओढ़ने में भी काफी बदलाव आए हैं। पहले मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनती रही हूँ, नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी। अब मन ऐसा कुछ ऐसा करता है कि सफेद पहनूं, गहरे नहीं हल्के रंग। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाकें पहनी हैं, पहले फ्रॉक, फिर निकर वॉकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे और अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते। अर्थात इन जो वाक्यों में लेखिका कह रही हैं कि इन दिनों मुझे आभास हो रहा है कि मैं बहुत बड़ी हो गई हूँ, शायद इसलिए कि मैं बहुत पहले पैदा हो गई थी, मतलब आपसे मैं बहुत बड़ी हूँ। और मेरे पहनने ओढ़ने में भी बहुत बदलाव आ गया, मतलब मेरे पहनने ओढ़ने के तरीके में, ढंग में बहुत ज्यादा परिवर्तन हो गया है। पहले मैं रंग बिरंगे यानी बहुत ही चटकीले रंग बिरंगे कपड़े पहनती थी, जैसे नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी कलर के कपड़े पहनना पसंद करती थी। लेकिन लेखिका आगे बता रही है कि मेरा मन करता है कि अब मैं सफेद कपड़े पहनूं।
गहरे कपड़े नहीं पहनूं, यानी जो डार्क कलर होते हैं उनको नहीं पहनूं, बल्कि जो लाइट कलर होते हैं उनको पहनूं, यानी हल्के रंग पहनूं। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाकें पहनी, यानी कपड़े जो विभिन्न तरीके के आते थे उन उन सभी कपड़ों को मैंने पहना, जैसे फ्रॉक, फिर फ्रॉक के बाद निकर वॉकर, स्कर्ट पहने, लहंगे, गरारे पहने। मतलब ये सारे कपड़े उन्होंने बोला कि मैं पहन ली हूँ, लेखिका ने बोले, लेकिन अब मतलब मन करता है कि चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते पहनूं। बचपन के कुछ फ्रॉक तो मुझे अब तक याद है, यानी आगे ही लेखिका कह रही है कि मैंने बचपन में जो भी फ्रॉक पहनती थी उसमें से कुछ फ्रॉक जो उनके पसंदीदा थे, जो उनके फेवरेट थे, उनको अब तक भी याद है। आगे पढ़ते हैं इसमें। हल्की नीली और पीली धारी वाला फ्रॉक, गोल गोल कॉलर और बाजू पर भी गोल कफ, एक हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुनटों वाला घेरदार फ्रॉक, नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल। यानी लेखिका को बचपन में उनके पहनने वाले कपड़े में से कुछ फ्रॉकों की याद अब तक है। उसमें से एक फ्रॉक हल्की नीली और पीली धारी वाला था, उसका कॉलर गोल था और बाजू पर यानी आस्तीन पर भी गोल कफ लगा हुआ था, और एक हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुनटों वाला घेरदार फ्रॉक था जिसमें नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल लगी हुई थी। तो इन सभी कपड़ों के बारे में लेखिका को अब भी याद है। उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इतराते रंग बिरंगे रिबन का चलन था। यानी अपने बचपन की बात लेखिका कह रही हैं कि हमारे टाइम में बचपन में फ्रॉक के ऊपर जो है जेब लगाया जाता था, उस जेब में रुमाल रहती थी और बागो जो बालों में रंग बिरंगे रिबन लगते हैं वे सभी जो है उसी पॉकेट में हम रखे रहते थे। लेमन कलर का बड़ा प्लेट वाला गर्म फ्रॉक जिसके नीचे फर टकी थी। मतलब यहाँ पे वो अपने दूसरे जो नेक्स्ट फ्रॉक के बारे में बता रही हैं कि जो लेमन कलर का था यानी नींबू नींबू रंग का था और बड़े बड़े प्लेट वाला गर्म फ्रॉक था यानी ऊलन वाला फ्रॉक था और उसके नीचे फर टकी थी। दो ट्यूनिक भी याद है, एक चॉकलेटी रंग का और अंदर की कोटी प्याजी, दूसरा ग्रे और उसके साथ सफेद कोटी। मतलब ट्यूनिक एक पोशाक का नाम है, उनको वो भी याद है कि उनकी एक ट्यूनिक चॉकलेटी कलर की थी, उसके अंदर की कोटी प्याजी थी और एक दूसरा ट्यूनिक ग्रे कलर की थी, उसके साथ सफेद कोटी लगी हुई थी। आगे लेखिका कह रही है कि मुझे अपने मोजे और स्टॉकिंग भी याद है। मतलब लेखिका जो मोजे पहनती थी अपने बचपन में, जो स्टॉकिंग करती थी, वे सभी उनको याद है। बचपन में हमें अपने मोजे खुद धोने पड़ते थे, वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे, इसकी सख्त मनाही थी। यानी आगे लेखिका कृष्णा सोबती जी कह रही हैं कि बचपन में हमारे घर पे ऐसी पाबंदियां थी कि हमें अपने सॉक्स यानी मोजे खुद धोने थे, वे किसी नौकर और नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे और इसके लिए बहुत ही ज्यादा सख्त मनाही थी कि कोई अपने मोजे खुद न धोकर किसी और से धुलवाए।
आगे कह रही हैं कि हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगाते, यानी रविवार की छुट्टी के दिन सभी बच्चे सुबह ही अपने मोजे धोने लगते, धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते, जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती, यानी अपने जूतों की साफ़ सफ़ाई, मोजों की साफ़ सफ़ाई रविवार की छुट्टी के दिन सभी बच्चे लेखिका के घर में किया करते थे, वही लेखिका बता रही हैं। सरवर, मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है, हालाँकि अब नई नई किस्म के शू आ चुके हैं। कहना होगा कि ये पहले से कहीं ज़्यादा आरामदेह हैं। हमें जब नए जूते मिलते उसके छाती छा, जो है छालों का इलाज शुरू हो जाता। यानी आगे लेखिका कह रही है कि मुझे अपने बूट यानी जूते पॉलिश करना बहुत अच्छा लगता है अब भी। हालाँकि अब जो है मार्केट में कई कई जो है नए नए किस्म के जूते आ गए हैं और ये भी कहना गलत नहीं होगा कि ये जो नए नए जूते आए हैं ये बहुत ही ज्यादा आरामदेह है। मतलब आगे लेखिका कह रही कि हमारे बचपन में जो जूते हमको नए अगर मिलते थे तो उनको पहनने के बाद हमारे पैरों में छाले पड़ जाते थे, तो जिससे नए जूतों के साथ साथ छालों का इलाज भी शुरू होता था। जब कभी लंबी सैर, लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई ज़रूर रखते, जूता लगा तो रुई मोजों के अंदर। हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फर्क हो चुका है। यानी आगे जो लेखिका बता रही हैं कि अगर कभी हमें नए जूते पहनकर कभी किसी लंबी यात्रा पर जाना पड़ता था तो हम अपने पास रुई रखते थे, क्योंकि जूता पहनने के अंदर मोजे पहनते थे, मोजे से पहले ही हमने रुई को अपने मोजों के अंदर लगा करके पहनते थे। लेकिन हमारे और आप स्टूडेंट के बचपन में तो बहुत फर्क है, मतलब बहुत ही अंतर है। आगे लेखिका ये भी बात कह रही हैं कि हमारा बचपन जैसा बीता था और अब आपके जो बचपन में अभी आप लोग हो तो इसमें बहुत ज्यादा अंतर एंड डिफरेंस है। आगे लेखिका कह रही हैं कि हर शनिचर को यानी हर सैटरडे को, शनिवार को हमें ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता। यह एक मुश्किल काम था। शनिचर को सुबह से ही नाक में इसकी गंध आने लगती। यानी रविवार को, संडे को सभी को अपने जूते पॉलिश करना, अपने सॉक्स को धोना पड़ता था, उनकी साफ सफाई करनी पड़ती थी। और यहाँ पे सैटरडे को, शनिवार को उन्हें ऑलिव ऑयल या फिर कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था। कैस्टर मतलब जो अरंडी का तेल होता है। तो यह जो लेखिका करी कि हमारे लिए बहुत ही मुश्किल भरा काम था और शनिवार की सुबह ही हमको, मतलब हमारे नाक में इनकी गंध आने लगती थी कि हमको बस अभी पीना पड़ेगा। छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के लिए निशान पड़े रहते, उन्हें देखते ही मितली होने लगती। मतलब छोटे छोटे शीशे के गिलास थे जिन पर किसको कितनी खुराक पीनी है उतने जो है निशान लगाए रहते थे और उसको देख कर ही जो बता रही लेखिका कि हमको मितली होने लगती, मतलब ऐसा लगता कि मुझे उल्टी हो जाएगी। मुझे आज भी लगता है कि अगर हम न भी पीते वह शनिवारी दवा तो कुछ ज्यादा बिगड़ने वाला नहीं था, सेहत ठीक ही रहती। मतलब लेखिका कह रही है कि मुझे लगता है अब कि अगर वो शनिवार के दिन हम वो जो दवा पीते थे वो अगर हम नहीं पीते तो हमारा कुछ बिगड़ वाला, बिगड़ने वाला नहीं था, मतलब कुछ भी उसका नुकसान नहीं होता, हमारी सेहत ठीक रहती।
आगे लेखिका कह रही हैं, तुम्हें बताऊँगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ भी बदल गई हैं। मतलब इतनी सारी अपने बचपन की बातें बताने के बाद लेखिका आगे कह रही हैं कि आगे मैं तुमको और भी बातें बताऊँगी कि हमारा बचपन कैसे बीता और तुम्हारे इस बीत, जो बचपन बीत रहा है, तुम्हारा जो भी सब बचपन में हो आप सभी तो इसमें कितनी दूरी हो चुकी, मतलब कितना बदलाव हो गया है। और बचपन में हमारी दिलचस्पियाँ किस चीजों में थी और आप बच्चों की दिलचस्पी किस चीजों में है। अर्थात इन सब बातों के जरिए लेखिका बताना चाह रही हैं कि लेखिका के परिवार वाले जो थे वे कितने मतलब पाबंद थे अपने नियम के। जो भी नियम उनके परिवार वालों ने बनाया था, उनके माता पिता ने बनाया था, उसको जो है सभी को लिए के लिए मानना बहुत जरूरी था, जो कि बहुत अच्छी बात है। क्योंकि किसी बच्चे के गार्जियन जो भी कहते हैं अपने बच्चों के लिए, उन्हें अपने बच्चों, उनके बच्चों को मानना ही चाहिए। तो आगे देख लेते हैं लेखिका इसमें क्या बता रही हैं। याद रहे उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थी, रेडियो और टेलीविजन नहीं थी। यानी अपने बचपन में लेखिका बता रही है कि हमारा जब बचपन था तो उस टाइम कुछ ही घर में ग्रामोफोन थी, रेडियो और टेलीविजन यानी टीवी नहीं थी। हमारे बचपन की कुल्फी आइसक्रीम हो गई है, यानी हम अपने बचपन में कुल्फी खाते थे लेकिन बच्चे अब कुल्फी की जगह आइसक्रीम खा रहे हैं। हम लोग कचौरी खाते थे तो आज के बच्चे समोसा खा रहे हैं। लेखिका कह रही है कि पैटीज में बदल गया, मतलब जो हमारा बचपन था, हमारे बचपन में सभी बच्चे कुल्फी खाते थे, लेखिका कह रही है, लेकिन अब के जो बच्चे वे आइसक्रीम खा रहे हैं। और लेखिका कह रही है कि हम बचपन में कचौरी समोसा खाते थे लेकिन आज के बच्चे अपने बचपन में पैटीज खा रहे हैं। सहतूत और फालसे और खसखस के शरबत को पेप्सी में बदल गए हैं। तथा लेखिका कह रही कि हम अपने बचपन में सहतूत और फालसे और खसखस के शरबत पीते थे, लेकिन आज के जो बच्चे वे कोक और पेप्सी पी रहे हैं। उन दिनों कोक नहीं, लेमनेड विम्टो मिलती थी। यानी लेखिका बता रही है कि आज के टाइम में जो कोक मिलता है, जो पेय पदार्थ पीने वाला जो पदार्थ होता है, तो हमारे टाइम में कोक नहीं मिलता था, लेमनेड और विम्टो मिलती थी। शिमला और नई दिल्ली में बड़े हुए बच्चों को वेंगर्स और डेविको रेस्तरा की चॉकलेट और पेस्ट्री मजा देने वाली होती है। हम भाई बहनों की ड्यूटी लगती शिमला माल से ब्राउन ब्रेड लाने की। यानी जो शिमला और नई दिल्ली के बड़े बड़े घरों के जो बच्चे हैं उनको वेंगर्स और डेविको रेस्तरा के चॉकलेट और पेस्ट्री मजा देने वाली, मतलब वे सभी वेंगर्स और डेविको नाम के रेस्तरा में जाकर चॉकलेट और पेस्ट्री का मजा लेते थे। लेकिन लेखिका कह रही कि हमारे घर में जो हम भाई बहन थे, हमारे भाई और बहन थे, उन सभी की जो है ड्यूटी लगा दी जाती, उन सबको काम दे दिया जाता कि शिमला माल से उनको ब्राउन ब्रेड लाना है।
अर्थात इन वाक्यों के माध्यम से लेखिका कहना चाह रही है कि जो बड़े बड़े घर के बच्चे थे, उनको रेस्तरा में जाके चॉकलेट खाने का और पेस्ट्री लेने का मतलब पीने का मज़ा वे लेते थे, आनंद लेते थे। लेकिन हम सब भाई बहन को ऐसा कुछ भी करने की फुर्सत नहीं मिलती थी, बल्कि हमको तो शिमला माल से ब्राउन ब्रेड लाने की ज़िम्मेदारी दे दी गई थी। और हमारा घर मॉल से ज़्यादा दूर नहीं था। एक छोटी सी चढ़ाई और गिरजा मैदान पहुँच जाते। वहाँ से हम उतराई उतरते और मॉल पर। यानी बहुत थोड़ा सा फासला था मॉल से घर की दूरी में, बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं था। कन्फेंसरी काउंटर पर तरह तरह की पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मनभावनी। यानी जब कभी हम मॉल में ब्राउन ब्रेड लाने जाते तो वहाँ पे जो कन्फेंसरी काउंटर होता, वहाँ पे बहुत ही तरह तरह के चॉकलेट और पेस्ट्री की खुशबू हमारे मन को बहुत लुभाती। हमें हफ़्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी। सबसे ज़्यादा मेरे पास ही चॉकलेट टॉफी का स्टॉक रहता। यानी आगे लेखिका कह रही है कि हफ़्ते में एक बार ही हम चॉकलेट टॉफी खरीद सकते थे और उस ऑफ़र को जो है लेखिका बहुत अच्छे से जो है लेती थी, क्योंकि उनके पास ही जो टॉफी और चॉकलेट का स्टॉक मतलब भंडार बहुत ज़्यादा रहता था। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी ना खाती। घर लौटकर साइड बोर्ड पर रख देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़ा ले लिए खाती। इन लेखिका कह रही है कि मैं जब चॉकलेट और टॉफी का स्टॉक अपने पास सबसे ज़्यादा रखती और मैं चॉकलेट को खड़े होकर नहीं खाती थी, बल्कि रात घर लौट जाती और साइड बोर्ड पर रख देती, रात को जब मैं खाना खा लेती तो बिस्तर में लेटकर मज़े ले लेकर चॉकलेट को खाती थी। शिमला के काफल की भी बहुत याद आती है। मतलब शिमला में काफल नाम का फल था जो उनको लेखिका को बहुत याद आते हैं, खट्टे मीठे, कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी, रस भरी कसमल, सोचकर ही मुँह में पानी भर गए। चेस्टनट एक और गजब की चीज़ आग पर भूनने जाते और फिर छिलके उतार कर मुँह में। अर्थात अपने बचपन में जो खाई जाने वाली चीज़ें थी, उनको सोच सोच करके लेखिका को बहुत अच्छा लग रहा है, उसी के बारे में यहाँ पर उन्होंने वर्णन किया है। चने ज़ोर गरम और अनारदाने का चूर्ण। हाँ चने ज़ोर गरम की पुड़िया तो जो तब थी, वह अब भी नज़र आती है। पुराने कागजों से बनाई गई इस पुड़िया में निरा हाथ का कमाल है। नीचे से तिरछी लपेटते हुए ऊपर से इतनी चौड़ी कि चने आसानी से हथेली में पहुँच जाएँ। एक वक्त था जब फ़िल्म का गाना चना ज़ोर गरम बाबू मैं लाया मज़ेदार चना ज़ोर गरम उन दिनों स्कूल के हर बच्चे को आता था। अर्थात यहाँ पे लेखिका अपने बचपन में जो चने ज़ोर गरम खाने की जो चना होता है, उस उस दानों के बारे में और अनारदाने के चूर्ण के बारे में बात कह रही हैं। फिर चना ज़ोर गरम को जिस पुड़िया में बना करके दुकानदार देते थे, नीचे से पुड़िया पुड़ी बंद, ऊपर से उसका मुँह चौड़ा था कि उसमें चने आसानी से भर जाए। और जिस वक्त की बात ये बता रही है लेखिका, उस वक्त चना ज़ोर गरम बाबू मैं लाया मज़ेदार नाम का गाना बहुत ही ज़ोर शोर से चला था और उन दिन स्कूल में पढ़ने वाले हर बच्चों को ये गाना आता था। नेक्स्ट है।
कुछ बच्चे पुड़िया पर तेज मसाला बुरकवाते, यानी कुछ बच्चे जो थे, जो चने ज़ोर गरम की पुड़िया को खरीदते दुकानदार से, सब बहुत ही तेज मसाला डलवाते थे। पूरा गिरजा मैदान घूमने तक यह पुड़िया चलती। एक एक चना पापड़ी मुँह में डालने और कदम उठाने में एक खास ही लय रफ्तार थी। यानी गिरजाघर घूमने जो भी बच्चे जाते थे, वे चना ज़ोर गरम की पुड़िया ज़रूर खरीदते और पूरा चिड़िया जो गिरजाघर था, गिरजाघर घूमते घूमते, गिरजा मैदान घूमते घूमते वे एक एक चना की पापड़ी मुँह में डालते और एक एक कदम बढ़ाते। तो ये लय और रफ्तार बहुत ही अच्छा था। छुटपन में हमने शिमला रिज पर बहुत मज़े किए हैं, घोड़ों की सवारी की है। शिमला के हर बच्चे को कभी न कभी यह मौका मिल ही जाता है। यानी अपने छुटपन का अर्थ होता है बचपन। तो बचपन में लेखिका कह रही कि हमने शिमला रिज पर बहुत मज़े किए हैं, घोड़ों की सवारी की है और शिमला में जितने भी बच्चे उन सभी को ये मौका हर समय मतलब कभी न कभी ज़रूर मिल ही जाता है। यानी सभी को ये मौका मिलता है शिमला रिज पर घूमकर घोड़ों की सवारी करने की। हम जाने क्यों घोड़ों को कुछ कमतर करके समझते, उन पर हँसते। ननिहाल के घोड़े खूब हष्ट पुष्ट और खूबसूरत, उनकी बात फिर कभी। यानी आगे लेखिका कह रही है कि हमें लगता कि ये घोड़े हमसे बहुत कम हम सब उन पर हँसते थे, लेकिन ननिहाल के घोड़े बहुत ही हुष्ट पुष्ट और खूबसूरत है मतलब बहुत ही तंदुरुस्त थे और खूबसूरत से खूबसूरत से थे, उनकी बात फिर कभी। यानी जो हमारे ननिहाल में घोड़े थे, खूबसूरत से, तंदुरुस्त से, ताकतवर थे, उनकी बात हम बाद में आपसे बताएँगे। अब आगे है, शाम को रंग बिरंगे गुब्बारे, सामने जाखू का पहाड़, ऊँचा चर्च चर्च की घंटियाँ बजती तो दूर दूर तक उनकी गूंज फैल जाती, लगता इसके संगीत से प्रभु यीशु स्वयं कुछ कह रहे हैं। यानी शाम के समय जो है जाखू का पहाड़ होता है और रंग बिरंगे गुब्बारे थे और ऊँचा चर्च था, और चर्च की घंटियाँ जब बजती तो उनकी गूंज इतनी दूर दूर तक फैलती, फैल जाती और ऐसा आभास होता, ऐसा प्रतीत होता था कि इस घंटी की गूंज से जो प्रभु यीशु है, ईसा मसीह है, वे कुछ कह रहे हैं। सामने आकाश पर सूर्यास्त हो रहा है, गुलाबी सुनहरी धारियाँ नीले आसमान पर फैल रही हैं, दूर दूर फैले पहाड़ों के मुखड़े गहराने लगे और देखते देखते बत्तियाँ टिमटिमाने लगी। यानी शाम के समय जब सूर्यास्त होता, जब सूर्य डूबता, उस समय का वर्णन कर रही है यहाँ पे लेखिका कि गुलाबी सुनहरी धारियाँ जो होती हैं सूर्य की, वे नीले आसमान पर फैल रही थी। मतलब सूर्य जब डूबता है तो उसका प्रकाश कुछ गुलाबी सुनहरी धारियों जैसी हो जाती है, तो उस तरह से आकाश पर फैला हुआ था और दूर दूर तक फैले हुए पहाड़ थे और उनका मुखड़ा गहरे गहरे रंग के दिख रहे थे और देखते देखते सूर्य डूब गया, बत्तियाँ टिमटिमाने लगी, सभी घरों के अंदर बत्तियाँ जलने लगी। रिस पर की रौनक और मॉल की दुकानों की चमक के भी क्या कहने, स्कैंडल पॉइंट की भीड़ से उभरता कोलाहल। मतलब जब सूर्य डूब गया, अंधेरा हो गया, सभी घर में बत्तियाँ जलने लगी, तो उस समय रिश की रौनक और मॉल की दुकानों की चमक और भी देखते बनती थी, मतलब बहुत खूबसूरत लग रही थी। और स्कैंडल पॉइंट पर भीड़ बहुत ही ज्यादा बढ़ने बढ़ने लगी और वहां पे कोलाहल यानी शोरगुल मचने लगा।
सर्वर स्कैंडल पॉइंट के ठीक सामने उन दिनों एक दुकान हुआ करती थी, जिसके शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। इसकी पटरियाँ उस पर खड़ी छोटे छोटे डिब्बों वाली ट्रेन, एक और लाल टिन की छत वाला स्टेशन और सामने सिग्नल देता खंबा थोड़ी थोड़ी दूर पर बनी सुरंगें। मतलब सर्वर स्कैंडल पॉइंट एक जगह का नाम है शिमला में, वहाँ पर एक दुकान हुआ करती थी, उसके बारे में लेखिका वर्णन कर रही है। उसमें एक शोरूम था जिसमें शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना के रखा गया था। उस मॉडल में उसकी छोटी छोटी पटरियाँ, उस पर खड़े उसके छोटे छोटे डिब्बों वाली ट्रेन और एक और लाल टिन की छत वाला स्टेशन था, सामने सिग्नल देता खंबा और थोड़ी थोड़ी दूर पर सुरंग बना था। मतलब ये मॉडल था, ठीक ऐसा ही बनने वाला था ट्रेन, उसके बारे में लिखकर बता रही है। पिछली सदी में तेज रफ्तार वाली गाड़ी वही थी। कभी कभी हवाई जहाज़ भी देखने को मिलते। दिल्ली में जब भी उनकी आवाज़ आती, बच्चे उन्हें देखने बाहर दौड़ते। दिखता एक भारी भरकम पक्षी उड़ता जा रहा है पंख फैलाकर। यह देखो, और वह गायब। उसकी स्पीड ही इतनी तेज लगती। हाँ गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐसी दुकान थी जो मुझे कभी नहीं भूलती। यह वह दुकान थी जहाँ मेरा पहला चश्मा बना था। वहाँ आँखों के डॉक्टर अंग्रेज़ थे। यानी अपने बचपन में सदी की बात बता रही हैं लेखिका कि उस समय बहुत तेज चलने वाली रफ्तार की गाड़ी बस वही शिमला कालका ट्रेन थी। और कभी कभी हवाई जहाज़ देखने को मिलता था बच्चों को तो बच्चे जब दिल्ली में उसकी आवाज़ सुनते तो हवाई जहाज़ की को देखने के लिए अपने घर के बाहर दौड़ाते तो उनको क्या लगता कि कोई बहुत ही भारी भरकम सा पक्षी उड़ उड़ रहा है आसमान में अपने पंख को फैलाकर और पल भर में ही वो गायब हो जाता है। उसकी स्पीड इतनी तेज रहती कि बच्चों को लगता कि बस वो एक ही झटके से कहीं गायब हो गया है। और हाँ जो गाड़ी के मॉडल वाली दुकान थी, उसके सामने एक ऐसी दुकान थी जिसके बारे में लेखिका बता रही कि उन्हें कभी नहीं भूला, क्योंकि वहाँ पर उस दुकान से उनका पहला चश्मा बना था और वहाँ आँखों के जो डॉक्टर थे वे अंग्रेज़ थे। आगे लेखिका कह रही है कि शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा मतलब बहुत ही खराब लग रहा था। छोटे बड़े मेरे चेहरे की ओर देखते और कहते, आँखों में कुछ तकलीफ़ है, इस उम्र में ऐनक, दूध पिया करो। मैं डॉक्टर साहिब का कहा दोहरा देती, कुछ देर पहनोगी तो ऐनक उतर जाएगी। यानी शुरू शुरू में लेखिका अपने अनुभव को बता रही, जब उन्होंने चश्मा लगाना शुरू किया था तो उनको बहुत ही बुरा अनुभव लगा, क्योंकि जो भी उनके चेहरे की तरफ़ देखता तो उनसे प्रश्न करता कि तुम्हारे आँखों में कुछ तकलीफ़ है क्या, इस उम्र में तुमको चश्मा पहनना पड़ता है, दूध पिया करो। तो डॉक्टर साहब ने जो कहा था उनसे बातें लेखिका से, वह उसी बातों को दोहरा देती और कहती कि मैं कुछ देर पहनूँगी ऐनक तो फिर मैं बाद में उतार दूँगी। तो ऐसा डॉक्टर साहब कहते थे। वैसे डॉक्टर साहब ने पूरा आश्वासन दिया था, मतलब भरोसा दिया था, लेकिन चश्मा तो अब तक नहीं उतरा। यानी लेखिका अपने बचपन की बात बताते हुए कह रही हैं कि जो अंग्रेज़ डॉक्टर थे आँखों के, उन्होंने कहा था, मुझे भरोसा दिया था कि चश्मा उतर जाएगा, लेकिन मेरा चश्मा अब तक नहीं उतरा। नंबर बस कम ही होता रहा। मैं अपने आप इसकी जिम्मेवार हूँ। जब आप दिन की रोशनी को छोड़कर रात में टेबल लैंप के सामने काम करेंगी तो इसके अलावा और क्या होगा। हाँ, जब पहली बार मैंने चश्मा लगाया तो मेरे एक चचेरे भाई ने मुझे छेड़ा, देखो देखो कैसी लग रही है।
अर्थात यहाँ पे बता रही है लेखिका कि मुझे डॉक्टर ने भरोसा दिया था कि तुम्हारा चश्मा बाद में उतर जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और इस सब की ज़िम्मेदारी खुद अपने ऊपर लेते हुए लेखिका कह रही हैं कि दिन की रोशनी में मैं कोई काम ना करके रात को टेबल लैंप के सामने करती थी तो मेरा क्या होगा? मेरी आँखें तो खराब हुई होंगी। लेकिन जब चश्मा लगाया था पहली पहली बार लेखिका ने तो उनके एक चचेरे भाई ने उनको बहुत ज़्यादा चिढ़ाया था और क्या कहे थे उसके बारे में आगे लेखिका बता रही हैं। आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, या नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की। यानी जो उनके चचेरे भाई थे उनको मतलब इस, इस वाक्यों से चिढ़ाया करते थे। वो कहते थे कि लड़की ने अपने आँख पर चश्मा लगा लिया है कि उसको बहुत दूर तक दिखाई दे, लेकिन इसको यह नहीं पता कि चश्मा लगाने से इसकी सूरत बिल्कुल लंगूर की तरह बन गई है। तो आगे लेखिका कह रही कि मैं खींची कि मुझ पर यह क्यों दोहराया जा रहा है, पर शेर बुरा ना लगा। मतलब लेखिका कह रही कि मुझे बहुत गुस्सा आया कि ये मुझे क्यों चिढ़ा रहे हैं, लेकिन उनके द्वारा कहा गया ये वाक्य मुझे बुरा नहीं लगा। जब वह चाय पीकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हो गई। कई बार अपने को देखा, ऐनक उतारी, फिर पहनी, फिर उतारी, देखती ही रही, देखती रही। मतलब जब उनके जो चचेरे भाई थे, जब उनके घर से वो चाय पीकर चले गए तो लेखिका कह रही कि मैं अपने कमरे में गई और शीशे के सामने खड़ी होकर अपने आप को देखने लगी। मैं ऐनक उतार के अपने आप को देखती, ऐनक पहन के देखती, फिर उतारती, देखती रही, देखती रही। मतलब वो अपने आप में ही गुम हो गई, खो गई कि मतलब मुझे ऐनक पहने हुए कैसा लग रहा है, बिना ऐनक पहने कैसा लग रहा है। सूरत बनी लंगूर की, नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ हाँ। मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाया, सिर पर रखा, कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजाकिया भी। मतलब वो जो है चश्मा पहन करके वे जो है सोचने लगे कि क्या मेरी सूरत वाकई लंगूर की तरह लग रही है। तो पहले उन्होंने कहा नहीं नहीं, फिर उन्होंने कहा हाँ। फिर उन्होंने अपने छोटे भाई का टोप उठाकर, मतलब टोपी उठाया, हैट उठाया, अपने सिर पर रखा और सोचने लगी कि मैं कितनी अजीब लग रही हूँ, अच्छी भी लग रही हूँ और मजाकिया भी। तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुल मिल गया है चश्मा। जबकि भी उतरा हुआ होता है तो चेहरा खाली खाली लगने लगता है। मतलब यहाँ पे लेखिका अपने बचपन की बात बता रही है, जब शुरू शुरू में उन्होंने चश्मा लगाया तो उनको कैसा अनुभव हुआ था, लेकिन अब इस समय जो है वो कह रहे हैं कि मेरे चेहरे के साथ चश्मा घुल मिल गया है, अब कभी अगर उतर जाता है तो लगता है चेहरा खाली खाली हो गया है। याद आ गया वह टोपा, काली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत। हाँ, इन दिनों शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जमा कर ली है। कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सहल सहज सहल सुभीते वाली हिमाचली टोपियां। मतलब उनको याद आ गया अपने बचपन की वह बात है जब वो काली फ्रेम के चश्मे को लगा के अपने भाई का टोपा अपने सिर पर लगाती थी और अपने चचेरे भाई द्वारा कहे गए वाक्य को याद करती थी, लंगूर की सूरत। लेकिन इन दिनों लेखिका कह रही है कि इस टाइम में मैं अपने सिर पर जो है शिमला में टोपियां लगाना बहुत पसंद करती हूँ और मैंने कई तरह की टोपियां टोपियां जो है अपने पास इकट्ठी कर ली है। और कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना, मतलब अगर सर पे दुपट्टा ओढ़ना पड़े तो बहुत मुश्किल का काम लगता है। और ये सहज सहल सुभीते वाली जो हिमाचली टोपियां हैं, ये लेखिका कह रही है कि मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगती हैं, पसंद लगती हैं। तो बच्चों ये था इस पाठ की संपूर्ण व्याख्या, उसके कुछ कठिन शब्दों के अर्थ। तो हम मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में इसके प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।